Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. Study with Gyan Prakash के आज के वीडियो में 1 जुलाई 2020 के सबसे इंपॉर्टेंट Current Affairs को डिस्कस करेंगे। आज के Current Affairs आपको मिलेगा प्रतिदिन एक नए पैटर्न पर। ये पैटर्न आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताएं। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आज 1 जुलाई है और 1 जुलाई को चिकित्सक दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आपको यह बताना है कि 1 जुलाई जो कि चिकित्सक दिवस के रूप में मनाया जाता है, यह दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? सही जवाब इसका होगा देश के महान चिकित्सक और पश्चिम बंगाल के दूसरे मुख्यमंत्री डॉक्टर विधान चंद्र राय को यह दिन समर्पित है। तो याद रखना कि 1 जुलाई को प्रतिवर्ष चिकित्सक दिवस यह डॉक्टर विधान चंद्र राय को समर्पित दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो सही जवाब इसका होगा doctor Bidhan Chandra Roy. Next question होगा, किस राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट प्लेटिना की शुरुआत की है? जैसा कि आप लोग जानते हैं, कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना वायरस से जो लोग संक्रमित होते हैं उनके इलाज के लिए प्लाज्मा थेरेपी नाम की एक विधि प्रयोग में लाई जाती है। तो इसी प्लाज्मा थेरेपी विधि को और प्रमोट करने के लिए महाराष्ट्र राज्य सरकार ने दुनिया की सबसे बड़ी प्लाज्मा परियोजना, जिसको नाम दिया गया है प्रोजेक्ट प्लेटिना नाम से शुरू किया गया है। तो प्रोजेक्ट प्लेटिना जो है ये महाराष्ट्र राज्य सरकार की शुरुआत है। क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं, देखो अपना देश श्रृंखला के तहत पर्यटन मंत्रालय ने किस शीर्षक से उनतालीसवां वेबिनार आयोजित किया है? तो पर्यटन मंत्रालय ने 29 जून 2020 को यह वेबिनार आयोजित किया था। इसका शीर्षक रखा गया था unlocking travel and tourism safely and responsibly during Covid. तो इसका मतलब ये होगा कि जो वर्तमान दौर है कोरोना वायरस का, इस काल में भी जो ट्रेवल और टूरिज्म है उसको सेफ्टी के साथ आगे बढ़ाया जाए, इसको जारी रखा जाए। पब्लिक हेल्थ फाउंडेशन के निदेशक डॉक्टर संदीप भल्ला, कोच्चि स्थित Amrita institute of medical and sciences research centre के मुख्य चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर संजीव कुमार अधिकारी भी इस वेबिनार में मौजूद थे और उन्होंने लोगों को ये बताया कि एक सुरक्षित यात्रा वर्तमान समय में कोविड नाइन्टीन के दौर में कैसे की जा सकती है। तो दो पॉइंट्स यहाँ पर आपको याद रखना होगा। पब्लिक हेल्थ फाउंडेशन के जो निदेशक हैं उनका नाम क्या है, अगर ये क्वेश्चन आएगा तो जवाब इसका होगा डॉक्टर संदीप भल्ला। और Amrita institute of medical and sciences research centre ये कहां पर स्थित है? तो ये स्थित है केरल के कोच्चि में। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं। अभी हाल ही में राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस यानी कि नेशनल स्टेटिस्टिकल डे मनाया गया था, किस तारीख को ये आपको बताना है। अब ये दो बातें मैं आपको बताना चाहूंगा। सबसे पहले तो नेशनल स्टेटिस्टिकल डे ये भी हाल ही में 29 जून को मनाया गया, लेकिन एक इंटरनेशनल स्टेटिस्टिकल डे भी मनाया जाता है। तो याद रखना कि अगर बात होगी इंटरनेशनल स्टेटिस्टिकल डे के बारे में, विश्व सांख्यिकी दिवस के बारे में, तो विश्व सांख्यिकी दिवस का आयोजन प्रतिवर्ष 20 अक्टूबर को किया जाता है, जबकि राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस का आयोजन होता है 29 जून को।
और 29 जून को यह जो दिवस मनाया जाता है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के रूप में, ये प्रोफेसर पीसी महालनोबिस की जयंती के अवसर पर मनाया जाता है। और जैसा कि आप लोग जानते होंगे, दूसरी पंचवर्षीय योजना जिसका समय था 1956 से लेकर 1961 तक, इस योजना को महालनोबिस मॉडल पर आधारित योजना भी माना जाता है। तो सही जवाब इसका होगा प्रोफेसर पीसी महालनोबिस, 29 जून। अब एक क्वेश्चन और बनेगा इससे कि राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 2020 की थीम क्या थी? तो दोस्तों, इस वर्ष राष्ट्रीय स्तर पर चौदहवां सांख्यिकी दिवस आयोजित किया गया, जिसकी थीम रखी गई थी सतत विकास के लक्ष्य, सतत विकास के लक्ष्य, अच्छा स्वास्थ्य तथा जीवन स्तर, और दूसरा रखा गया था लक्ष्य पांच, लैंगिक समानता। ठीक है, तो दो यहाँ पर थीम रखी गई थी, पहला था सतत विकास के लक्ष्य तीन और दूसरा था लैंगिक समानता। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। राज्य को निवेश में बढ़ावा देने के लिए महापरवाना नामक योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो सही जवाब इसका होगा महापरवाना नामक जो योजना है ये महाराष्ट्र में शुरू की गई है और इस योजना के अंतर्गत 50 करोड़ रुपए या इससे अधिक का निवेश करने वाली इच्छुक कंपनियों को विशेष छूट देते हुए 24 घंटे के अंदर आश्वासन पत्र, जिसको कहते हैं महापरवाना, के साथ उनको अनुमति प्रदान की जाएगी। तो महापरवाना स्कीम शुरू की गई है महाराष्ट्र में। कोहाला हाइड्रो पावर प्लांट ये अभी हाल ही में काफी चर्चा में है, तो ये कहां पर स्थित है, ये क्वेश्चन है। सही जवाब इसका होगा मुजफ्फराबाद, जो कि पीओके यानी कि पाक अधिकृत कश्मीर में स्थित है। और ये चर्चा में क्यों है? क्योंकि फ्रेंड्स, चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे के तहत चीन भारत के विरोध के बाद भी पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर में कुल 1124 मेगावाट का पावर प्रोजेक्ट बनाने जा रहा है और इसी प्रोजेक्ट का नाम रखा गया है Kohala hydro electric power project. और इसी वजह से ये जो कोहला हाइड्रो पावर प्लांट है ये चर्चा में है। तो ये कहां पर है? ये मुजफ्फराबाद पीओके में स्थित है। हाल ही में नियुक्त की गई पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव कौन है? तो क्योंकि ये पहली महिला मुख्य सचिव हैं इसलिए ये प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है और इनका नाम है विनी महाजन। ठीक है, विनी महाजन ने नए मुख्य सचिव का स्थान लिया है और उन्होंने करण अवतार सिंह की जगह पर मुख्य सचिव का पदभार ग्रहण किया है। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आते हैं। 2023 में कौन सा देश पर्यटकों को अंतरिक्ष में ले जाने की योजना बना रहा है? तो ये क्वेश्चन बस इतना याद रखना कि रूस 2023 में दो अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में पर्यटन के उद्देश्य से ले जाने की योजना बना रहा है और इसमें एक अमेरिकी संगठन का भी सहयोग लिया जाएगा।
मैरी लेबोन क्रिकेट क्लब की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? मैरी लेबोन क्रिकेट क्लब की जो पहली महिला अध्यक्ष हैं, क्योंकि ये पहली है इसलिए काफी इंपॉर्टेंट है, तो इनका नाम रखा गया है क्लेयर कॉनर। इंग्लैंड के पूर्व कप्तान क्लेयर कॉनर को मैरी लेबोन क्रिकेट क्लब यानी कि एमसीसी के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। एमसीसी के इतिहास में क्लेयर कॉनर पहली महिला अध्यक्ष बनी है। मैरी लेबोन क्रिकेट क्लब की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? Claire Connor. अंतर्राष्ट्रीय स्ट्रैट डे और अंतर्राष्ट्रीय पार्लियामेंट डे, ये दोनों दिवस अभी हाल ही में मनाए गए थे, किस तारीख को? तो सही जवाब इसका अंतर्राष्ट्रीय स्ट्रैट डे यानी कि यहां पर देखा जाए विश्व क्षुद्र ग्रह दिवस, क्षुद्र ग्रह जो कि आप समझ रहे होंगे, और अंतर्राष्ट्रीय पार्लियामेंटिज्म डे यानी कि अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस, ये दोनों मनाए गए 30 जून को। अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस ये मनाया गया था यूनाइटेड नेशन के सौजन्य से, जबकि अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस मनाया गया था संयुक्त राष्ट्र महासभा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के सौजन्य से। कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां हैं, उसके बारे में भी जान लीजिए। आर श्री रेखा की अभी हाल ही में नियुक्ति हुई है और ये केरल की पहली महिला डीजीपी के तौर पर नियुक्त हुई हैं। नाम इनका आर श्री रेखा। नुपुर कुलश्रेष्ठ, तो ये आईसीसी की पहली महिला डीआईजी बनी है, इसलिए ये काफी इंपॉर्टेंट है। और प्रांजल पाटिल कौन है? प्रांजल पाटिल पहली नेत्रहीन महिला आईएएस है और इनकी जो पोस्टिंग हुई है वो केरल के तिरुवनंतपुरम में की गई है। प्रांजल पाटिल देश की पहली नेत्रहीन महिला आईएएस हैं। भारत का पहला लाइकेन पार्क किस राज्य में विकसित किया जा रहा है? तो दोस्तों याद रखना, लाइकेन की 600 से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं और इसके लिए उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में एक लाइकेन पार्क ही डेवलप किया जा रहा है। ठीक है, लाइकेन। तो एक बात और भी याद रखना आप लाइकेन के बारे में, लाइकेन की स्टडी को माइकोलॉजी कहा जाता है, जबकि शैवालों का अध्ययन होता है फाइकोलॉजी के अंतर्गत। तो माइकोलॉजी और साइको फाइकोलॉजी दोनों आप याद रखना, ठीक है, माइकोलॉजी और फाइकोलॉजी। आईसीसी के एलीट पैनल में किस भारतीय अंपायर को शामिल किया गया है? तो इनका नाम है नितिन मेनन। नितिन मेनन तीसरे भारतीय हैं जो कि आईसीसी के एलीट पैनल में भारतीय अंपायर के रूप में शामिल हुए हैं। इसके पहले दो लोग इस पद पर पहुंच चुके हैं, दो भारतीय, इनके नाम है क्रमशः श्रीनिवास वेंकट राघवन और सुंदरम रवि। तो ये दो लोग हैं। अब नितिन मेनन तीसरे पर्सन हैं जो कि इस पद तक पहुंचे हैं। तो फ्रेंड्स ये थे आज के सबसे इंपॉर्टेंट Current Affairs. उम्मीद करता हूं कि ये सेशन आपको पसंद आया होगा और ये जो फॉर्मेट है, ये फॉर्मेट के बारे में आपकी राय अपेक्षित है कि आगे के जो Current Affairs होंगे वो इसी फॉर्मेट पर हों या फिर पुराना फॉर्मेट सही है। Thank you so much, have a great day, जय हिंद। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर आप लोग कर दिया करें। बहुत बहुत धन्यवाद।